हेलो फ्रेंज वेलकम टू गार्ण टेप साइमीता बुष्णुई आज मैं आपको बहुत ही ब्यूटिफुल एक प्लांट जो वाइट दिख रहा है और इसका नाम है पीस लीली सबसे पहले मैं आपके इसकी फ्लावर के बारे में बताऊंगी फिर इसके बारे में रख रखाओ के बारे में बताऊंगी और इसकी के बारे में बताऊंगी इसकी लीव के बारे में इसकी कैसा मौश्य चाहता है कैसा फटलाइजर चाहता है कैसा स्वाइल चाहता है और कैसे क कि care कि भूलावर चीस हो आपको flowers पहले दिखातनेi 헤 फलावर फ production बारे में बात करना शुरू करते ये इस्क के लेट परिंग और इरली समर में कैसे औरक्समिल ये जो क्येट जायसा वाइट करण धाय स्कोड़ पेन से ढब and spat और इसकी वज़े से ये spethophyllum से निक आया हूऊ है spethophyllum से है और ये जो अंदर है जिससे इसके seeds बनते हैं वो है spaddix कितना beautiful flower है और ये white color का होता है इस वज़े से इसका नाम peace lily पढ़ा है हलाकि lily family उसका कोई connection नहीं है मगर इसको पीस लिली कहा जाता है तो देखिए, first मैं आपको plant दिखाऊंगी, दूर से दिखाते हूँ, ये non-varigated plant है, पीस लिली का ये भी एक मेरा non-varigated पीस लिली इसकी भी flower देखे, और ये बहुत beautiful इसकी ये leaves देखे, varigated leaves है इसमें भी flowers आएंगे varigated leaves है इसकी तो ये इन दोनों से थोड़ा different है अब मैं flower के बाद में बताती हूँ कि flowering कैसे आप अपने plant में flowering कैसे maximize कर सकते हैं, सबसे पहले तो flowers तब ही आएंगे जब आपका plant mature होगा आप patience रखके इसके लिए wait करना पड़ेगा कि ये plant थोड़ा mature हो उसके बाद में अगर flowering नहीं आती है तो दो-तीन reason हो सकते है number one, इसको flowering करता है इसलिए इसको sun की जरूरत है हो सकता है आपका गमला बहुत ज़्यादा shade में पढ़ा हो और या बहुत तेज sun में अगर बहुत तेज sun में तो आपको पता चल जाएगा कि इसकी leaves सारी leaves जितनी भी है वो सारी सारी जल जाएगी चारों तरफ से brown होके और खतम होने लगेंगी तो वो तो आपको पता लग जाएगा अब अगर sun अब बहुत ज़्यादा shade में तो क्या होगा इसकी ये leaf अच्छी हो जाएगी vegetation अच्छा हो जाएगा मगर flooring नहीं होगी क्योंकि इसको indirect light चाहिए बहुत ज़्यादा light चाहिए और indirect filtered light हो filtered light कैसे मिलेगी इसको या तो green net के नीचे हो shade के नीचे हो plant के नीचे हो और second reason इसका हो सकता है कि आप इसमें fertilizer appropriate ना हो ये बहुत ज़्यादा heavy feeder नहीं है तो इसमें बहुत ज़्यादा fertilizer करने की जर्वत नहीं है बगर spring में because late spring में इसकी flooring होती है तो इसको आपको spring में थोड़ा fertilizer देना पड़ेगा मैं इसको generally liquid fertilizer देती हूं liquid fertilizer में बनाती हूं एकदम dried cow dung cow dung manure को लेके पानी में dip कर देती हूं उसमें डालती हूं मैं थोड़ा सा नीम खली थोड़ा सा bone meal और उसमें मैं थोड़ा सा fungi side भी डालती हूं spring में और september में fungi side डालने से इसका क्योंकि यह humidity बहुत ज्यादा like करता है तो इसको humidifier में रखे या फिर इसके जब पानी डाले तो इसको spray करते रहिए इसकी leaf को और इसकी soil को भी थोड़ा moist होना चाहिए moist मतलब यह नहीं है कि इसमें बहुत ज्यादा पानी रुका रहे पानी रुका रहेगा तो रूख्रॉट हो जाएगी तो थोड़ा सा उपर से ड्राई हो तब पानी डाले मगर जब पानी डाले तो इसकी leaf को थोड़ा सा spray करते जे तो हो सकता है fungus हो जाए इसलिए मैं fungi side भी डाल देती हूं और अब यह flowering के बारे में हो गया अब leaf के बारे में है कि जब इसकी leaf droop करने लगें droop means कि ऐसे करके जैसे यह leaf है यह नीचे ऐसे आने लगे सारी leaf ऐसे नीचे आने लगे ऐसे करके नीचे ग्रूप करने लगे इसके मतलब इसकी pot में पानी बहुत कम है कि आप इसको थोड़ा सा वाटर दीजिए और अगर बहुत ट्राई हो रही है काली हो रही है साइट से ब्राउन हो रही है तो फिर इसके मतलब है कि यह संसे जल रहा है पौधा तो यह दो रीजन हो सकते हैं लीफ बर्ण के और लीफ डूप के पानी बहुत कम है अब इसकी सौईल के बारे में सौईल इसको वेल ड्रेंड सौईल चाहिए और फटिलाइजर इसको दो-तीन साल में दो या तीन बार अच्छे से डालिए और जब फटिलाइजर डाले तो पह होते हैं इसके नीचे जो यह दिखे इसके नीचे जो यह है इसके नीचे राइजोम्स होते है जो थोड़ा nutrition और पानी स्टोर करते हैं तो यह थोड़ा सवाइब कर सकता है तो यह आपने देखा कि इसकी कितनी easy care है